पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर दे यी कॉंटेंड विच मैं वोकेशनल ट्रेनर विजेक मार कॉर्मेंट सीनियर स्केंडी स्कूल पीर महमतों तुअधा स्वागत करता दिया स्टुडेंट अज दे इस वीडियो सेशन दे विच असी ट्रेड प्लम्बिंग क्लास 11 दा यूनिट थर्ड डिस्कूस करांगे ता स्टार्ट कर देयां अज दा जो यूनिट है उस दा नाम है यूज ओफ पावर टूल पावर टूस दी वर्तों जो आज दा अपना कंटेंट है उस दे वेच आप जो डिस्कूस करांगे सब तो पिला अपना सेशन अब्जेक्टिव फिर असी जानपशान बारे गाल करांगे टाइपस ओफ पावर टूल्स किन्ने तरह दे जो पावर टूल्स हुन देनो उस बारे गाल करांगे पावर रैंचेज बारे गाल करांगे मल्टी टूल्स, इंपक्ट ड्राइवर्स, प्रिक्वेशन दूरिंग हैंलिंग ऑफ पावर टूल्स, सावदानिया जो वर्तिया जानिया हैं पावर टूल्स नो वर्तिन लाई Classification of Important Plumbing Power Tools Prequation During Handling Saws Plumbing Grinders अते लाश्ट तेस दी समरी बरे डिस्कस करांगे अज दे वीडियो सेशन दा जो अदेश है ओ है तो स्टूदेंट जो सिख जाने इस वीडियो सेशन दे वेच पूरी तरह describe the different type of power tools power tools बरे different different type दे जो power tools यूज न देने plumbing sector अस बरे define term of power tools पावर wrench अते इस दे किसमा explain terms multi tools define the terms of impact driver precaution should be during handling of power tools साफदनें ovरतियां जाना वालिया power tool नू संबालने में या वर्तन समय जो भी अपना सावदा निया वर्तन हो समय एक्स्प्लेइन दा टर्म अफ प्लम्बिंग ग्राइंडर बारे सी डिस्क्स करांगे तो सब तो पला सी स्टार्ट कर देयां इंट्रोडक्शन तो वेन वी यूज हैंड टूल्स एलोट अफ लेबर टाइम इस कंजूमड इन दे अक्टिविटी जदो असी हादे संदा दी वर्तों कर दे हां ता एस किरिया विच आपन बहुत सरी लेबर अते समा खर्चूंद है इसलिए प्लम्बिंग कम नो सौखा करने जरूरत महसूस किती जन्दी है या किती गई इस तरह पावर टूल्स पेश किते गए यह टूल्स बिजली मोटरां इंजनां अते यह कंप्रेस्ट एर अधिदी वर्तों कर दे हां एक वाद्दू पावर टूल्स रोद द्वरा जो की चलाए जन्दे निए तो नीड़े नीडवाजे फैल टू इजी प्लम्बिंग टास्क एड हैंड्स ठीक है पावर टूल्स वर इंट्रड्यूस पावर टूल्स नो ले अंदा गया पावर टूल्स दी वर्तों सिंपल जो भी काम में उस नो जल्दी करना अते असानी नाल उस काम नो पूरा कारपोना ही पावर टूल्स दी एक में वर्तों हैं जिस देच एक अलग श्रोत या शक्ती दी वर्तों किती जन्दी हैं जिमें की कह सकते हैं कंप्रेस्ट एर कह सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी इस दी अपर वर्तों करते हैं पावर टूल्स देच एक उस जो की किसे पावर ते वर्काउट हन दे हन नेक्स्ट अपना है टाइपस ओफ पावर टूल्स सब तो पहला जैगाल किती जाएं था पावर टूल्स लई कई किसमा तोफ पावर टूल्स हो थे जो जड़े पावर टूल्स वर्काउट या सकते हैं अप पावर टूल्स कहते हैं तो बब गांच जो डिवाइड किते जान देने पोटेबल अथे चेशनरी पावर टूल्स पावर टूल्स चलन वेचे चलन वीच चलन योगा ते कारीगर द्वरा असानी नाल जो वर्तों में चले आ जावे उसनों आपा पोटेबल टूल केने जो के चलन योग होगा याओ ए इनन्हों एक था तो दूज़ी था नहीं जाया जासकदा यो स्टेशनरी टुल मेरा ठीक तो सब्सक्रिव तो पहला जो हीब चाहते पना डिखाई देरेह है जिस दर नाम है एर कंप्रेसर हवा दबाव यंतर जिन नो अप जाब भी कह सक देख इट इस ए मेकैनिकल डिवाइज वे ट यूटिलाइज एनर्जी टू कंप्रेस एर एक मेकैनिकल उपर ने जो हवा नू दबावन लई एनर्जी दी वर्तों करदा है एक लेक्रिक मोटल जोड़ी वर्तोंनल शक्ति नो बदलदा है ठीक है एक ये इट कन वर्ट पावर उजिंग इन एलेक्रिक मोटर की कि मल्टी मल्टी इंटु दे प्टेंशिल एनर्जी स्टोर्ड इन्दी ट्रेशराइज एर ठीक है प्टेंशिल एनर्जी जो की जज़त संबावी उर्जा जो स्टोर करना दवा दबावाली हा वाद रूप वेच आपाईनू कह सक देयां प्टेंशिल एनर्जी जो स्टोर हो एंदी ये टैंक दे अंदर ठीक है ता उसनों अपना एर कंप्रेसर दा नाम दिनने है ता इंदे वीच कि इंदे जदों टैंक दियां मतल रोली होली होल इंदी रहें दी आउटोमेटिक दबाव अपनियां उपलियां समामते पहुंच दे बाद एर कंप्रेसर जो होन दे वीच ओ आउटोमेटिक बांद वह जान दा है एकंप्रेस्ट हवा टैंकी इस दी वर्तों करनी स्टोर किती आँदी है जो टैंकी हुन दी ने थे लिए और उर्जा हुन दी है दबावाली हवादे रूब इच आप वाक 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 देशने ले वर्ती जा सकती है जिमें की गंदगी दी सफाई करना पैनेमेटिक रैंच नू चलोना अधी चिज़नू चलोन वस्ते ठीक है इन अधी आप वर्तों कर सकते हैं जदो हवा जारी हुन आपना जो टूल है उस दी अपगाल कर दे हां पावर रैंच ए रैंच है एक किसम है जो की एक शक्ती श्रोत दी वर्तों कर दी है इस विच आम तोरते पावर श्रोत वाली जो वर्ती जान दी है जिमें की पावर रैंच दी है किसमा देविच आप दो पावर रेंच तीकल करिए टाइप ओफ रेंच डाड यूजए पावर सोर्स एन टेपिकल पावर सोर्स यूज़िजे कंप्रेस्ट एर टाइन विच आम तोरते जो पावर सोर्थ बावली हवावर्थ दियां ठीक है सब तो पहला जो अपा इथे रेंच दीकल कर रहे हूं इंपक्ट रेंच इडिसे सोकेट रेंच पावर टूल डिजाइन टू डिलिवर्ड टॉर्क फोर्स टू टैंट टू कॉज़िज आउट विट आउट्पूट विद दा मिनिमम मल एक्स्टेक्शन बाई यूजर ठीक है अपा कह सकते हैं एक सोकेट रेंच पावर टूल है जो पोगतां वारा काट में इंतनाल उच टॉर्क एक कुम्बन शक्ती दा मदा कारण बंदा है प्रदान कर लिए अपा इनों त्यार किता गया है इसनों इंपक्ट इंपक्ट रिया इंपक्ट गन एर एर अपा कह सकते है एयर रेंच भी कह जंदा है इर गन्वी कह जंदा है रैटल गन्वी टॉर्क गन्वी या हवागन भी इन्हों आप आपकसक दें तो अई बहुत इंप्टेंट ए एक सिर्विश्ण भी आजेंदा है कि निद दूसरा नाम कहीं ता मैं दोल देना है इंपक्टर या इंप्त गण एर रेंच एर गण रेटल गण टॉर्क गण अधीन जो भी नाम गए जान देहां आप इंपक्ट रेंच बहुत सारी जोग में चैजिए में बरते हैं देजिए में की आटोमाटिक रेपियर ठीक है ओटोमाटिव जिड़े की कह सकते हैं कारा मगेरा बंदी होते भी यू यूज किता है है जान नेक्स्ट अपगाल कर देयां एर रेचेट ट्रेंच ए कह सकते हैं दीज आर यूजवल फार लूजनिंग और टाइटिंग ऑफ था लोग टू मीडियम टॉर्क बोल्ट एक काट तो द्रिम्यानी टॉर्क बोल्ट नू टिला गरन या कस्नली लाब दा यह एक रेट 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 रेंच ए हाथ नाल चलने वाली पावर रेट रेट रेंच दा बहुत ही मिल्दा जुल्दा है उसनल ठीक है ता जैसे वेच एक एर मोटर सौकेट ड्राइवर नू चालू कर ली जुड़या हुंदा है जदो आसी मतला इस दिवेच ट्रीगर ज connects हुंदा हुंदा है जो खिछ दे आता मोटरание वेच 5 चालू है है जो सौकेट नू ड्राइवर जो कि ट्राइव नू मतला मोड़ दी है सौकेट ड्राइव दी दी दिशा बदन लही एक स्विच लगाई है फीप तह एक स्विच लगती हैज जो कि एरेंच विक्सित किता गया है जो कि इस दी गती लिव देरे टॉर्क लाई काट वर्ती जांदी है एक रेलू आते दियो कि प्लम्बिंग देख अम दो मिचे नू अपा यूज कर दिया है रेचेट रेंच नू तो अपना इस तो बाद अपना नेक्स्ट जो भी टॉपिक है वो है पैनिमेटिक टॉ प्रेंच एक विशूष तोर्ती डिजाइन की ता टूल है जिस्दा एक घीर बॉक्स है ठीक है बॉक्स हमें सब्स्रेंटेश श्थ goddess नू ओई टोल पैनिमेटिक अर्मोटर गोर्ट जोस्टिक एक पैनिमेटिक अर्मोटर ना जुड़िया हॉन है इस एक प्रितिक रियक उ दिन्दा है टोर्क आउटपुट नो निरंत्रग करने आव दे दिबाव नून रंतर किता है अदा है ठीक है एक नुमेटिक टॉर्क रेंच ऊच शुदता दे नाली बहुत काट कम्बनी पैदा करता है जहेर रेंच नू निरंतर गेरिंग प्रनाली द्वारा नुरंतर किता जान्द है जे में कि तुसी यह डाइग्रम देविच देख रहे हो ठीक है ए टूल नाट आते बोल्टा नो सानी ना खोलन आते कसन वेच प्लमबर दी समर्था नू वदा है या समर्था समर्था बना होदा है प्लमबर नू नाट नूँ खोलन देवेच ता यह जो रैंज सी अपना पेनमेटिक रैंज अपना टॉर्क रैंज कह सकते हैं अग्जय आगया अपना मल्टी टूल्स इस दी वरतों कई कमा में जीमें सोहिंग करना सैंडिंग करना रैस्पिंग ग्राइंडिंग स्क्रैपिंग कटना या अधी पॉलिश करने लिए पर वर्तों कर सकते हैं तक किती जांदी है इस यूनिट वे विचसी आफसेट अटेच्मेंट लगाई हैं हुं दियां ठीक है जै कई किसमा दे काम करनी किती जांदी है ये टूल बैटरी या बिजली द्वारा आम चलाया जा सकता है ये छोटे अटे जटिल कटानों लई बिलकुल सही कट सकता है ठीक है इस बास कह सकते हैं स्थापना अटे फिक्स्चर फिक्सिंग देदरान कई तरह दे प्लंबिंग कामली मल्टी टूल दी अपा वर्तों कर दे हैं इट इस यूज़ फर मल्टी वर्क्स लाइक स्वाइंग स द्राइवर्स ये एक उच्च टॉर्क टूल है जो मकैनिकां द्वारा वड़े पेच चाहते नटा नू तिला कर लिया पाँ इस दी वर्तिया जंदा है जो संखेप टांगना मतल जम जान दे हन याव देरे टॉक्ड हून दे हन इट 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 आई टॉक्ड टूल तो यूजए बई भाइडी मकैनिक मकैनिजम टू लूजन दे लार्जर स्क्यूस एं नट विचर कोलसीवली फ्रोजन और ओर अवर टॉर्क इस दें जो आवड़ टॉक किनन बहुछ जादा कुम बन्शक्ति क्सक्ति चाही चाहिए ज़ए कि ए उन जकए फ्रोजन हो जब टॉर्क नाल पेचा नूँ वी कास सकता है ये टूल ड्रिल चाल का नालो पार विच छोटे याथे हलका है ये विख्या जा सकता है कि ये टूल बहु पक्खी नहीं हुन दे ये बहुत सारे ही ये होजे कार्ज कर दे हन क्योंकि ओनना दा टार का आउटपुट आम ट्रिल ट्रैवल नालो उच चाहन दा है काम नो तेजी नाल कर लेई एक बहुत ये वदिया टूल है प्लम्बिंग वर्क विच इस टूल नाल कई तरह दे जंगाल या जाम जॉइंट नट अथे बोल्ट इसानी नाल खोलया जा सकता है तर नेक्स्ट अपना जो टॉपिक है सावदनिया प्रिक्योशन्स डूरिंग हैंद्लिंग आफ पावर टूल्स सब तो पहले प्रबंदन अतिकारवाई दे दुरान करमचारी ने साट लगन तो बचौन ली आपाँ हेट लिकिया सावदनिया दी पालना करना लाजमी है तो सब तो पहले जो अपनी सावदनिया तो वर्क एरिया शुट बी फ्री ओफ हैनी एक्विप्मेंट और टूल्स दा कुट कॉज ट्रिपिंग हैजर्स आल्सो अवाइड वर्किंग इन दी स्लिप्री कंडिशन्स कम दा खेतर किसे भी अपकरन या सादन तो मुक्तो होना चाहिदा है जिस नाल ट्रिपिंग दे खत्री हो सकते हन नाल ही तिलकन वाली स्तिथी दे वेच काम करन तो प्रेज अपनों करना चाहिदा है Do not stand on the uneven surface while working काम कर दे समें ऐस मान सतते ना खड़ू Third point दुझ्जे करमचारी दे उपर सिद्धे काम ना करू Do not work directly above the employees within arms as reach of other employees Fourth number Work should be done in proper light. Do not work in the dark or with the poor light काम सही रोशनी वीच होना चाहिदा है हने रे वीच या मारी रोशनी नाल काम ना करू Fifth point Always wear a non-slippery leather shoes or boots मेशा गैर स्तिलकन वाली चमड़े या जुटे या बूट पहनो Sixth point Read and understand the operator manuals Operator दे manual नुपड़ो अते समझो Understand the method of using the tool It is a proper application and limitation एस निश्यत करोगी तुसी power tool दी वर्तों अते संचालन तो पूरी तना जानू हो Tool दी वर्तों करन दे सही टांग एस दी सही वर्तों अते सिमावानू समझो Always stay alert मेशा चोकस रहो Avoid the work of operating the tool when tied थक जान ते tool नुचलों तो प्रहेज करो 9th point एह मेशा शफार्श किती जन्दी है एक नमर कर्मचारी नाल काम करनी तरब जे कार Senior कर्मचारी नूं लगाउना लाजमी है It is always recommended that new employees must be deployed to work with an experienced senior employee Protective safety Protective ear protection when using tools for longer duration Ear protection भी यूज किती जावे जैकर तुसी को यह हुजे tool यूज कर दे हूँ जिन्दी अवाज काफी जादा है ता तुसी Ear protection भी तुसी यूज करोगे Check the tool and ensure it is good condition that battery must be family in placed Tools नूँ चंगी तरह चेक करो आते देखो कि उस दी battery बगादा सही position ते है हर एक चीज नूँ better position देते हैं अपना यूज करनी है नेक्स्ट जो अपना है do not open the battery of tool during rain किसे भी टूल दी जो battery है जो भी है उसनो रेनी condition दे विच बाहर ना कर दो ता जो तो टूल खराब ना हों ठीक है ता next point है अपना नेक्स्ट पॉइंट तूल ओप्रेटर विद इलेक्रिक वायर शुद भी रेगुले चेक्ट एंशूर दा लेक्रिक वायर इस नौट ब्रोकन और देमेज्ट extension cord should be grounded जिदों भी तूसी electricity नाल वर्क करना है तो त्यान रखना है कि कोई भी जो तार है वो तुटी नहों होए कि तो ताकि किते क्रेंट लग गर नाल नुक्सान भी हो सकता है इस करके इस चीज़ देते खास त्यान देता जाए next point है गया do not work in the watery areas जिते बहुत ज़्यदा पानी है उत्थे avoid करो उत्थे वर्क करना कोशिश ना करो किती जाए क्योंकि पावर टूल्स किसे शक्ती नाल चल दे जिमेंकी electricity नाल तो electricity पानी दे नाल आप अनुक्रेंट आ सकता है इस करके उन्हों जादा तो ज़्यदा है उत्थे जगां देते avoid किता जाए अथे जहां फिर बहुत ज़्यदा त्यान रख्या जाए ठीक है next point है गया है टूल्स विदे बैड कॉट्स और मिसिंग ग्राउंड ग्राउंड प्लक्स शुड नौट शुड बी रैट टैग्ड एंड नौट यूजड ख्राव कोड़ वाले टूल्स नू लाल टैग किता जाने चाहिए है अते इस्तमाल नहीं किता जाना चाहिए है कुछ होर पॉइंट्स ची में की कह सकते हैं टूल नूँ पैक अते अनलॉग रखो जदो इसी वर्तों ना होवे तिल लेक अपड़े पैनन तो बचो कांद वी ड्रिलिंग दा काम करन तो पहला बीग ली निया तारा नूँ चंगी तरह आपा चेक करो ठीक है प्लग इन तो फ्लम्बिंग पावर टूल्स तब सब्सक्तों पहला अपना टूल है इंपोर्टेंट ओध्लम्बिंग ड्रिल तो ओहां एक जो ड्रिल है ड्रिल इस तूल फिटिंग विदे कटिंग ए विड़ कटिंग अटाच्मेंट यूज़ तू मेक अ होल इने सरफिस ठीक है इसकी हंदाय अपना ड्रिल एक जहां टूल है जिसवेचे कटिंग टूल फिट किता जानदा है जिस दी वर्तों किसे सता कांधिया पाइप विच लोड अंसार शेक अनली अपां कर दी हां तां ड्रिलिंग दे दरान ड्रिल बिट ड्रिल मशीन देवेच अपां जड़ होल्स ऐस पर रिक्वाइर्मेंट कॉमन साइज अफ ड्रिल बिट आर एटीन एंड ट्वंटी फोर इंचिस लॉंग ठीक है जो आम प्लमिंग ड्रिल्स है ओ जो वर्ती जंदी है उठारा तो चोवी इंच जो लंबे हुन दे हां ये भी एक कटिंग टूल है जो कि अपनी श साइज यो टूल है दीजा टूल्स एंड मशीन यूज तो कट दा हाड मेटीरियल सच एज पाइप और वुड ये टूल है जो मशीन ना मशीन ना हन जो की सक्त पतारत नो कटल नी वरती है ने जमें की पाइपान या लगकर नो कटना किसे नू अजिकल प्लास्टिक या है ठीक है एक पीवी सी पाइप नो कटना ठीक है पावर सी वरतों ना कटना असान है ठीक है लगकर रहते ताहत नो स्पिल्टर्स या मैटल फिलमेट पिछे जो की मुश्किल ना मुश्किल बन सकती है अपने लिए हो चीज ठीक है इसलिए जो प्लम्बिंग साउस ने और अजकल जो यूज ओरी अपनी पाइपस ने और पीवी सी पाइपस ने और नॉर्मल एक हैंड एकसनल कटी या सकती है अजग तरस आप तो पहले अपनी आज आज अज़ एंदा आरी दे वेच गल करिए तरस आप तो पहले अपनी आज़ें दी सर्कुलर साउ एक खोल साथ रिंग सावी मतलल एक सर्कुलर मोश्टन कर दिया वाकवक्स मगरी नू कटन ली ब्लेड दंदे या खुर्दरी डिस्क दी वर्तो कर दी है एक होल साथ रिंग सावी मतल एक सर्कुलर मोश्टन लागू कर दा है पर एक सर्कुलर आरितों वक्री है ठीक है ता लग लग सर्कुलेशन दे रही है आप आई नू कट कर सक दे हैं नेक्स्ट अपने हैं गया है हैंड हैक्सा पीवीजी पाइप दी लंबाई नू कटन ठीक है कटनली इस अ मोस्ट कॉमन टूल्स टू कट ते लेंट ओप पीवीजी पाइप ऐस कॉमन ली अवैलेबल ठीक है कटनली साथ तो आम सादन है क्योंकि ए आम तोरते अपलब्द है ठीक है तो पीवीजी कटन दो बाद जो बुर्व बाच जान दिया है उन्हों अपना अपना अधर्श टूल है जो एक आम प्लंबर कुल होना चाहिए है नेक्स्ट अपनी गालहाई टीजन है निक्स जिग्सा जिग्सा जो भी टूल है वह एक एक लेक्ट्रिक मोटर मैं मोटर आते एक रैसी प्रोकेटिंग जो की ब्लेड दा बने हो बिजली दे एक सो है ठीक है एक जिग्सा लकड ताथ ड्राइव ओल्स या फाइबर ग्लास नाल काम करता है ब्लेड दानी चोन कम स्मगरिये ते प्रोजक्त दी किसम देदारते इंदी विच आप कर दे हां ता इस दे कोडिंग अपनी ग्रेडी कर दिया जिग सो दी प्रिक्वेशन डिवरिंग हैंडलिंग सो जिमें अपा पिछे प्रिक्वेशन पढ़े सानों में अपां किसे आरी नू चुलों लगे अपने की दमाग चाहूने चाहिए सब तो पहली अपनी है आरे ते गार नू सही तना रखो सैकिंड आरी दे दो में हैंडल दे दो में हाथ रखो कटिंग शिरू करन तो पहला सरख्या गोगल सते कांदी सरख्या नू पहनू अपने श्रीर नू ब्लेड दे खब्बे या सज्जे पसे रखो ता जो वापस लात ना मारी जा सके उसनू मतल बाडी तना लग टू अवाइड बिंग किक बैक ठीक है फिफ्ट पाइंट जो अपना है गया है स्मगरी दे हेठा जाना है जदो आरी करना जारी है लाज मी तो रते वर्जित होना चाहिदा है तले मतल अंडर दा माटीरियल वैंट स्वाइंग इस ओन ठीक है मस्ट भी इस ट्रिकली प्रोह ठीक है जाम आरी दी जाँच करो जहीं आरी दी वर्तों ना करो ठीक है ते इस बाद इस बाद अपगाल करिए एट पॉइंट दी ब्लेड बदन वे ले प्लग या बैटरी हटाओ नाइन पंड ब्लेडर नीमित जाँच करो अथे कामदी स्थी विच रखो स्वंतुलन लई सही कदम हमेशा रखो स्मगरी नूँ कटलनी हमेशा समें क्लैंप अथे वाइस दी वर्तों करो असल डुगाईली आरी नूँ सेट करो हो लिये थे त्यान ना कटो लकड़ी कंक्रीट टाइल या पत्थर नूँ कर दे समें तूर तो बचन लिसा लैनवारे मास्क पहनो ठीक है है इलाज कितनी लकड़नों जो भी ट्रीट किती लकड़नों खुल ले थे हवादार खेतर विच खटो जो तूसी कम कर रहे हो ता अपने स्रीर दे व्रुद्व दे रे लोड ना पाऊ स्तारा नंबर जो पॉइंट अपना कम कर दे समय अपने हाथ ना लक्रनु कदी ना फड़ू ठीक है एट्थ पॉइंट जो की बिजली दे तार कांद दे अंदर हांता इसका लवशेश त्यान रखो कम दे स्थान ते या इमार्त दी बिजली जो की बांद करो इंटेंड बोर्दे हेठां कड़ते समय विशेश जो की त्यान रखना चाहिए है ठीक है ट्वइंट नंबर पॉइंट है जो इदर है अपरेटर दी कताब विच देते हैं दाइता नों हमेशा आपने पालना करनी चाहिए यह अपने विश दाइता ने नेक्स आपना डोबी है प्लम्बिंग ग्राइंडर ग्राइंडर एक वेच एक बहुत ही खुरद्रा पैया हुनद है जो की कटिंग टूल वे जो काम कर दा है पैयिदी सता ते खुरद्रा पत्थर लगा हुनद है जो की किसे भी पदार्त हूं छोटे-छोटे हिस्सिया में तोड़दा है ओच पद्री क्वालिटी या का आ रहते बहतर शुदता लई वर्क पीस दी ग्राइंडर दी मतल नाल मुकमल किता जांदा है एक ग्राइंडर जो की बहुत ही ब्रीक की नल पीच सकता है एक अप टू दी ओडर ओफ पॉइंट जीरो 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 ट्वटी फाइंड अपनी तक पीस दी अपनी सहता कर दी एक ग्राइंडर ता आज दी जो इस चैप्टर दी पूरी सम्दी इन दिस यूनिट वी आव लेंट आप डिफरेंट आप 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 पावर टूल्स बरिया पाडिसकस किता ठीक है इ यही पूरे सेशन दे विच सीगा तान थैंक यू सो मच फोर वाचिं दिस वीडियो